नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार का number one YouTube channel Live Cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली।
मैं हूं अक्षय आनंद।
आज हम बात कर रहे हैं उस बारे में जिसकी उपेंद्र कुशवाहा को शायद उम्मीद नहीं थी। आज उपेंद्र कुशवाहा अपनी 25 सूत्री मांगों को लेकर के पटना की सड़कों पर उतरे थे। गांधी मैदान से उनका Rajbhavan March शुरू हुआ और राज्यपाल को जाकर के ज्ञापन सौंपा जाना था, लेकिन उस बीच कुछ ऐसे हालात बिगड़े कि उपेंद्र कुशवाहा भी कुछ देर के लिए सन्न रह गए। हमारे सहयोगी अक्षय आनंद डाक बंगला चौराहा पर जो कुछ भी हुआ है उसके बारे में आपको बताएंगे और हम अक्षय आनंद से ये भी जानेंगे कि आखिर वहां पे माजरा क्या हुआ, किस तरह से ये सब कुछ शुरू हुआ जिसके बाद उपेंद्र कुशवाहा को भी पुलिस की लाठी का सामना करना पड़ा और वाटर कैनन से जबरदस्त बौछार का भी सामना करना पड़ा। अब अगली आवाज अक्षय आनंद की होगी, हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। अक्षय, बताइए क्या कुछ हुआ था?
वेबसाइट पर आप और परमवीर विस्तार से तो खबर लिख ही रहे हैं, यूट्यूब पर हम और भी वीडियोस डाल चुके हैं, लेकिन इतनी बड़ी घटना हुई है कि हमें आवश्यक लगा कि एक वीडियो में पूरी बात को जो रामगुलाम चौक से शुरू होकर डाक बंगला पर खत्म हुई वो आप तक रखें।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
दरअसल ऐसा था कि आक्रोश मार्च 25 सूत्री मांग जो उपेंद्र कुशवाहा पहले से रखते रहे हैं शिक्षा को लेकर,
शिक्षा को लेकर के जो रही। जी जी
कार्यकर्ता बसों बस भरकर पहुंचे हैं पटना। दरअसल वो 3 फरवरी को होने वाली राहुल गांधी की रैली में पहुंचे हैं, लेकिन रैली में रुकेंगे अब या नहीं यह कहा नहीं जा सकता, क्योंकि लाठियां खा चुके हैं, पानी की बौछार हो चुकी है, उपेंद्र कुशवाहा पर भी लाठियां चली, वो भी घायल हुए।
बिल्कुल,
लेकिन आक्रोश मार्च जो था ये रालोसपा का एक प्रमुख कार्यक्रम था, इसके लिए जगह-जगह से लोग जुटाए जा रहे थे।
बिल्कुल
कल रैली में भी शामिल हो ये बात अलग हो सकती है, लेकिन आक्रोश मार्च रालोसपा द्वारा आयोजित होनी थी और बहुत दिन से इसको लेकर के रालोसपा में तैयारियां चल रही थी। बस ही बस भरकर लोग पहुंचे। गांधी मैदान के गांधी मूर्ति पर पहले माल्यार्पण करते हैं, उसके बाद रामगुलाम चौक जहां पर से शुरू होना था यह मार्च, वहां पे सारे कार्यकर्ता पहुंचते हैं। हमारे सहयोगी देवांशु प्रभात वहां पे भी पहुंचते पहुंचे रहते हैं और सिर्फ Live Cities पर वो तस्वीरें दिखती हैं जो माल्यार्पण की तस्वीर है, वो और किसी चैनल के पास नहीं रहती। देवांशु प्रभात वहां तैयार रहते हैं, तो वो तस्वीरें आती हैं और फिर एक भीड़ निकलती है रामगुलाम चौक से डाकबंगला की ओर। भीड़ इतनी रहती है कि पुलिस उन्हें रामगुलाम चौक पर रोकने का प्रयास भी नहीं करती, बैरिकेटिंग ही नहीं लग पाता है, इतनी भीड़ हो जाती है कि एक सिस्टम रहता है जिसपे गाने बज रहे होते हैं उपेंद्र कुशवाहा से के समर्थन में और Nitish Kumar के विरोध में, माइक से अनाउंसमेंट चल रहा होता है और यह भीड़ आगे बढ़ता है डाक बंगला चौराहे की ओर।
बिल्कुल
हम लोग भी रहते हैं, देवांशु प्रभात भी लगातार हमारे साथ थे, राकेश सहयोगी जो कैमरे के पीछे थे वो भी आप तक तस्वीरें पहुंचा रहे थे। डाक बंगला पर भीड़ बहुत उग्र हो गई, जो पुलिस की बैरिकेटिंग थी उसमें धक्का मुक्की का सिलसिला शुरू हुआ, वो सब तो हो ही रहा था।
जो प्रशासन थी वो बार बार माइक से अनाउंसमेंट कर रहा था, समझा रहा था कि रुक जाइए, थम जाइए। और जो प्रशासन था वो सीनियर अधिकारियों से बात कर रहा था, मेरे ख्याल से डीएम से उनकी बात हो रही होगी। डीएम साहब पूछ रहे थे कितने लोग हैं प्रशासन के, जो अधिकारी हैं वो कह रहे थे कि एक हज़ार से भी अधिक लोग हैं।
जिनको भीड़ को नियंत्रित करने के लिए वहां पर
भीड़ को नियंत्रित करना था। वहां पे जो मौजूद अधिकारी थे वो कह रहे थे सर बल बहुत कम है, जल्दी से बैकअप दीजिए, पुलिस बल पहुंचाइए। तो उसी पे फिर पुलिस बल और आया, वाटर कैनन की वाहन आई। अब जब ठंड में, ठंड के मौसम में ये प्रचलन ज़्यादा है कि पहले वाटर कैनन चलता है फिर लाठियां चलती हैं, गर्मियों में तो पहले लाठियों से ही सौंट दिया जाता था।
बिल्कुल
मुझे याद है कि कुशवाहा ही समाज के लोग पिछले बार यहीं डाक बंगला चौराहे पर प्रदर्शन कर रहे थे, कथित तौर पर Nitish Kumar द्वारा नीच कहने के आरोप के बयान का।
जी।
उसमें भी ऐसा ही प्रदर्शन हुआ, लाठियां चली और कार्यकर्ता उग्र हुए थे। आज भी ऐसा ही हुआ।
अच्छा अक्षय, एक हम इस बीच अपने दर्शकों को एक बड़ी खबर देना चाहेंगे कि उपेंद्र कुशवाहा लाठीचार्ज का शिकार हुए हैं, उनकी तबीयत बिगड़ी है और उन्हें अस्पताल में ले जाया गया है। ये बड़ी खबर है। हम अक्षय से ही जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर वो क्या नज़ारा था जब उपेंद्र कुशवाहा को लाठियों का सामना करना पड़ा। जी अक्षय।
उस भीड़ में हम लोग भी हाथ में कैमरा, माइक लिए, फोन लिए थे। भीड़ उग्र थी तो हम लोग वीडियोग्राफी कर रहे थे। तभी क्या हुआ कि वाटर कैनन का पानी खत्म हो चुका था, वाटर कैनन चल चुका था और इतनी अनियंत्रित रूप से चला था कि प्रदर्शनकारी तो भीगे, चलिए ठीक है, पुलिस भी भीगी, मीडिया भी भीगे, पत्रकार भी भीगे।
अच्छा, पत्रकार भी भी
जो कैमरा लाइव व्यू वाले टीवी चैनल के पत्रकार थे वो तो भाग गए, हमारा मोबाइल था, हम थोड़ा रिस्क उठा सकते थे हम लोग, तो मोबाइल वाले रुके रहे, भीड़ के बीच में थे और तभी जो जवान है वो लाठीचार्ज शुरू कर देते हैं।
बिल्कुल।
एक तरफ भीड़, और जब मैं पीछे मुड़ के देखता हूं तो पुलिस की लाठियां दिखती है। मतलब हालात ऐसे हो गए कि अब रिपोर्टिंग करें कि भागे।
और लाठी भी बड़ा तेज चिपकता होगा, भीगा बदन उस पर से लाठी।
अरे इतने नजदीक से हमने देखा है इन, इस मंजर को। पीछे मुड़े तो देखे कि लाठी चलने वाला है। किसी तरह पुलिस दो सेकंड का वक्त दे रही थी भागने के लिए और भाग खड़े हुए तो बचे हुए हैं और अभी आपके सामने बोल रहे हैं।
बिल्कुल। और और तस्वीरों में हम देख सकते थे लगातार कि किस तरह से जो कार्यकर्ता है वो भी पीछे नहीं हट रहे हैं, वो भी लगातार पुलिस के ऊपर चढ़ाई कर रहे हैं और पुलिस उनके ऊपर चढ़ाई कर रही है और उपेंद्र कुशवाहा नीचे गिरे और उनके ऊपर कार्यकर्ता चढ़े।
हम्म। कार्यकर्ता दरअसल उन्हें बचाने के लिए चढ़े, मगर आलम ऐसा हो गया कि इतने कार्यकर्ता चढ़ गए कि उपेंद्र कुशवाहा ही दब गए।
बिल्कुल, लेकिन उसमें हो सकता था हादसा भी। बिल्कुल।
फिर पुलिस उन्हें बचाने लगी। देखिए इस लाठीचार्ज के बीच वहीं भीतर उपेंद्र कुशवाहा भी थे, हम लोग तो बचकर भागे, उपेंद्र कुशवाहा की उम्र ज्यादा है, शायद भाग नहीं पाए और पुलिस की लाठियों का शिकार हो गए, वहीं गिर गए। अब कार्यकर्ता चढ़े उनको बचाने के लिए कि हम अपने नेता को बचाएंगे, बचना कहाँ था, वो और दब गए। वो खुद कह रहे हैं कि अरे छोड़ो भाई छोड़ो हमको उठने दो।
अच्छा, उनको जो अस्पताल ले जाया गया है, इससे कहीं ना कहीं ये ज़रूर साबित होता है कि उनको चोटें आई हैं। आप तो वहाँ पर मौजूद थे, क्या वाकई में उनको उतनी ज़बरदस्त चोटें आई थी?
हाँ, कई कार्यकर्ता घायल हुए हैं, सर फटा है, उपेंद्र कुशवाहा के सर पर चोट आई है, गमछा सर पर बांध रखे थे, सर से मैंने खून बहते हुए नहीं देखा है, मगर सर पे गमछा बंधा था और ऐसा कहा जा रहा है कि उनका सर फटा है और इसलिए उनको अस्पताल ले जाया गया।
अच्छा अच्छा।
उससे पहले एक आलम ये कि जब प्रदर्शनकारी उग्र हुए तो किसी को नहीं देख रहे थे। वाटर कैनन के बाद प्रदर्शनकारियों ने हमला शुरू किया, पत्थर फेंके जाने लगे।
और अक्षय, इस बीच में आपको बता दूं, अपने दर्शकों को बता दूं कि हमने सुबह सुबह जब आक्रोश मार्च शुरू नहीं हुआ था तो हम गांधी मैदान पहुंचे थे, चूंकि तीन फरवरी कल है और राहुल गांधी की रैली होने वाली है, तो वहां पर उपेंद्र कुशवाहा के जो supporters हैं, जो उनके कार्यकर्ता हैं, RLSP के जो कार्यकर्ता हैं, वो लोग वहां पहुंचे हुए थे और हमने उनसे बातचीत की, तभी हमें समझ में आ गया, एक झलक तो दिखी थी कि ये आक्रोश मार्च काफी उग्र होने वाला है और आखिरकार हुआ भी ऐसे।
हम्म। हम्म। अच्छा। और इसी के साथ हम लोग भी तैयार थे, देवांशु भी थे, हम भी थे, राकेश भी थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो भीड़ की उग्रता को देखकर लग गया था, लेकिन ये जायज़ नहीं है कि उस पत्थर से कोई आम नागरिक घायल हो जाए या कोई पुलिस वाला ही घायल हो जाए।
अच्छा, एक जो एक जो तस्वीर सामने आई थी, हमारे सहयोगी दिवांशु प्रभात लगातार उसको जो दिखा रहे थे कि कार्यकर्ता चल नहीं रहे थे, वो दौड़ रहे थे।
उस बीच हम लोग को भी वैसे ही दौड़ते हुए रामगुलाम चौक से डाकबंगला चौराहा पहुंचना पड़ा। लेकिन इस बात का मैं बार बार जिक्र करना चाहता हूँ, कर भी रहा हूँ कि वो जो पत्थरबाजी हुई वो इतनी उग्र थी कि किसी की जान जा सकती थी। अब देखिए ना, अगर पत्थर भले ही वो पुलिस को डराने के लिए, पीछे भेजने के लिए चलाया गया हो, लेकिन किसी के सर पर लग जाए तो वो मौत भी बन सकता है।
बिल्कुल।
आपको बताते हैं कि न्यूज़ 18 के आनंद अमृत राज खड़े थे, हाथ में माइक था, कैमरा उधर फेस करे थे, और भीड़ ने जब पत्थर चलाया तो उनके पीठ पर आकर लगा और मैं उनके जस्ट बगल में खड़ा, ऐसा लगा कि उस पत्थर से जान बच गया।
सर पे लगता तो कोई बड़ा हादसा भी हो सकता था।
फिर इस पर भी ध्यान रखना था कि भीड़ को चला दे। अच्छा, उपेंद्र कुशवाहा भी वहीं थे, मतलब ऐसा भी था कि प्रदर्शनकारी अगर पत्थर चलाना है तो पत्थर उपेंद्र कुशवाहा को भी लग जाए, किसी को भी लग सकता था।
बिल्कुल। और उपेंद्र कुशवाहा या फिर RLSP के कुछ कार्यकर्ताओं को ही चोटें लग जाती इससे।
हाँ, सर भी फटे हैं कार्यकर्ताओं के। अब किसको पता है कि पुलिस की लाठी से फटे हैं कि आपस में पत्थरबाजी और डंडा जो चल रहा था, मतलब ऐसे ऐसे उड़ते हुए आ रहा था, उससे फटे।
बिल्कुल।
उपेंद्र कुशवाहा भी वहीं। ऐसा मंजर हुआ कि फिर पुलिस ने और पीटा। कुछ कार्यकर्ता जो लाठियों से पुलिस को मारने लगे, हाथ में झंडे थे, झंडे में जो डंडा होता है वो पुलिस पर चलाने लगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
पुलिस ने जो देखिए तीन चार जो तस्वीरें हैं भी हम हमारे पास, हमने दिखाई भी कि तीन चार कार्यकर्ता जो आगे बढ़े लाठियां चलाते हुए, उसको पुलिस ने खूब छोटा। उपेंद्र कुशवाहा की निष्ठा देखिए, दौड़कर पहुंच गए, बचाया उन लोग तीनों को। नहीं तो पुलिस के घेरे में जो कार्यकर्ता प्रदर्शनकारी, वो भी उग्र प्रदर्शनकारी, जो 10 सेकंड पहले पुलिस पर लाठी चला रहा था, वो जो अगर पुलिस के घेरे में फंस जाए तो पूरा शरीर लाल होने से पहले वो छूटेगा नहीं।
और सुबह से ही डाक बंगला चौराहा का जो नज़ारा था वो तकरीबन एक घेराबंदी कर दी गई थी। उधर स्टेशन जाने की तरफ जो रास्ता है उसको ब्लॉक किया गया था और इधर जो आगे हाईकोर्ट की तरफ जाता है उसको भी ब्लॉक किया गया था।
हम्म,
तो कहीं ना कहीं पुलिस तो पूरी तरह से मुस्तैद थी कि आज आइए, अगर ठीक से जाते हैं तो ठीक है और अगर उग्र होते हैं तो हम भी तैयार हैं।
हम्म। पुलिस तो तैयार थी ही, लेकिन देखिए जिला प्रशासन पहले तो शांत कराने की कोशिश करता है।
बिल्कुल
किसको, पुलिस को भी कहाँ मने कि मेरे हाथ से किसी का सर फट जाए या खुद गीले हो जाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
वो एक वर्दी है, ड्यूटी पर है, रात तक रहना है, रात क्या 24 घंटे रहना है, वर्दी गीली हो जाएगी और फिर ड्यूटी पर तैनात रहना।
और वर्दी वर्दी क्या, वो जब लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ेगा तो पुलिस को जो है कि हाथ में लेना ही पड़ेगा और उसके साथ ही साथ वो जो एक्शन है वो भी करना ही पड़ेगा पुलिस को भी।
हाँ, लॉ एंड ऑर्डर डाक बंगला चौराहा है, प्रतिबंधित एरिया है, वहां आप नहीं कर सकते हैं ऐसे प्रदर्शन।
बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब कुछ तो प्रदर्शन में लिमिट होना चाहिए। इतना उग्र और लाठी डंडे सब कुछ चल रहे हैं। उसके बाद एक ये होता है कि पांच सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल जाकर राज्यपाल से मिलता है, उनको ज्ञापन सौंपता है। इतना देखिए, विरोध करना चाहिए, प्रदर्शन लोकतंत्र का एक हिस्सा है, बेशक करिए, मगर कुछ नैतिकता रखिए जरूर कि किसी का जान चला जाना।
बिल्कुल, यहाँ पर तो एक तरह से कहा जाए तो बिल्कुल बिल्कुल विरोध जताने में भी नैतिकता होनी चाहिए। कल तीन फरवरी को राहुल गांधी की रैली होने जा रही है पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान में। उपेंद्र कुशवाहा भी मंच साझा करेंगे, उनको भी निमंत्रण भेजा गया है। इससे पहले आज पटना में दो फरवरी को आक्रोश मार्च निकाला गया। अब देखने वाली बात होगी, पिछली बार तो नरेंद्र मोदी तक ये बात चली गई थी उनकी पच्चीस सूत्री मांगों को लेकर के कि अगर वो मुख्यमंत्री Nitish Kumar से वो मांगे मनवाते हैं तो वो एनडीए में रहेंगे और अगर नहीं मनवाते हैं तो फिर उनका फैसला होगा। और आखिरकार वो एनडीए छोड़े और महागठबंधन में जाकर के शामिल हो गए। देखना होगा कि आक्रोश मार्च क्या रंग लाता है, क्या बिहार सरकार पर इसका कोई असर होता है या फिर पिछली बार जो उपेंद्र कुशवाहा के जो party Workers हैं उनको जो लाठी खानी पड़ी थी वैसे ही ये भी मामला दब करके रह जाता है। आप बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए और हमारे Live Cities के यूट्यूब चैनल को अगर आप तक सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो उसको भी सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत नमस्कार।
धन्यवाद।